Hello everyone, welcome back to our channel Join MNS Academy. I hope you all are doing great. So a new day and a new beginning, right guys? So so, कल से जब से आपका एग्ज़ाम ख़त्म हुआ है आपको बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जिनके आंसर्स चाहिए, राइट? एग्ज़ाम कब होगा, आगे की प्रिपरेशन कैसे करें, पैट के लिए प्रिपरेशन कैसे करें, सेफ स्कोर क्या है, कट ऑफ कितना रहेगा, तो ये सारे आपके जो भी डाउट है ना मैं वन बाय वन आपका सारा क्लियर कर दूँगी। सो, इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपके साथ बात करने वाली हूँ कि एमएनएस जो एग्ज़ाम होगा उसका डेट क्या आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, मतलब आपके पास कितना टाइम है एमएनएस एग्ज़ाम को प्रिपेयर करने के लिए। So I tell you straight forward guys, MNS का जो एग्ज़ाम है वो आपकी नीट के रिज़ल्ट के बाद आएगा। अब नीट का रिज़ल्ट कब आएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यही आएगा। तो नीट का रिज़ल्ट जो है वो जनरली एक महीना तक लग जाता है रिज़ल्ट आने में। तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो अगर वन मंथ या थोड़ा उससे ज़्यादा टाइम भी लगा तो आपका नीट का रिज़ल्ट उतने में आ जाएगा। जैसे आपका नीट का रिज़ल्ट आएगा उसके बाद आपका एमएनएस का पोर्टल खुलेगा, वहाँ जाके आप अपने स्कोर डालेंगे। स्कोर डालने के लिए आपको ऑलमोस्ट वन वीक का टाइम दिया जाएगा। उसके बाद से आपका जो एडमिट कार्ड है वो आएगा। तो इस पूरे प्रोसेस में मैं कह सकती हूँ फॉर श्योर कि आपको डेढ़ महीने तो पक्का लग जाएंगे और अगर ज़्यादा टाइम लिया तो दो मंथ लग जाएंगे, इससे ज़्यादा आपको टाइम नहीं मिलेगा। तो आप ये एक्सपेक्ट कर लो कि अगर एक महीने के अंदर रिजल्ट आ रहा है तो नेक्स्ट पंद्रह दिन के अंदर आपका एमएनएस का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद आपका एग्ज़ाम डेट आ जाएगा। So you have approximately one and half month to two month, okay. तो जैसे मैंने कल नीट वाली वीडियो में भी आपको कहा था, तो सिमिलर सिचुएशन ही आपकी आ गई है। जैसे आपको नीट के लिए प्रिपेयर करने के लिए जस्ट दो महीने मिले थे, उसी तरीके से आपको एमएनएस के लिए भी अब दो महीने के अंदर सारा प्रिपेयर करना पड़ेगा। कल से मुझे बहुत सारे बच्चों के मैसेज आ रहे हैं एंड मेनली उनका यही था कि दो महीने से हमने इंग्लिश और जीके तो बिल्कुल नहीं पढ़ी है, तो हम बहुत चीज़ें भूल चुके हैं। सो, इस चीज़ के लिए आप बिल्कुल टेंशन मत लो। जैसे मैंने आपको कल ही बोला था, I am with you. आपका एग्ज़ाम जब तक नहीं हो जाता I will guide you all. तो जो स्ट्रैटेजी या रूटीन आपको चाहिए कि इस दो महीने के अंदर किस तरीके से प्लानिंग करे एंड कैसे पढ़े, उसकी वीडियो आने वाली है। So I will try my best कि कल तक मैं उस वीडियो को पोस्ट कर दूँ, ताकि आप उसको फॉलो करके आराम से अपना एक खुद से भी टाइम टेबल बना लो और पढ़ पाओ, ठीक है। So that is it in this video guys. I hope आपको एग्जाम डेट को लेके जो भी कंफ्यूजन था वो क्लियर हो गया है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक कर देना, अगर कोई डाउट है तो कमेंट कर देना ताकि हम उसको अगले वीडियो में ले लें। एंड इसको प्लीज़ मैक्सिमम स्टूडेंट्स के साथ शेयर करें। एंड अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो मस्ट सब्सक्राइब इट ताकि आपको सारे MNS related information timely मिलते रहें। Thank you so much for watching.